Dosto ये रहा फ़ोन का स्क्रीन। अब आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको गूगल प्ले स्टोर पे जाना है। गूगल प्ले स्टोर पे आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना है रीस्टोर इमेज का। रीस्टोर इमेज जैसे ही आपकी एप्लीकेशन आपके सामने आएगा आपको उसको इंस्टॉल करके ओपन कर देना है। जैसे आप ओपन करेंगे आपके सामने एक इस तरह का पेज खुलेगा जहां पे आपके सामने तीन ऑप्शंस दिए हुए हैं। उन तीन ऑप्शंस में आपको सबसे पहले वाले ऑप्शन यानी कि सर्च इमेजेस पे क्लिक करना होगा। ये सारी इमेजेस जो आपके फ़ोन में पहले से हैं ये रिस्टोर इमेजेस आपके सामने आ जाएंगी। आप नीचे देख सकते हैं सारी इमेजेस जो हैं, जो ये 52,000 इमेजेस दिखा रहा है, ये सारी इमेजेस पहले रिस्टोर होंगी। रिस्टोर होने के बाद आपको क्या करना होगा, आपको उस फोल्डर पे क्लिक करना होगा जिस रिस्टोर इमेज को आपको डिलीट करना है। जैसे आप उस फोल्डर पे क्लिक करेंगे उस फोटो को डिलीट करने के लिए आपके सामने कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। यहाँ पे आप फोटो को सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद राइट हैंड साइड में कॉर्नर पे ऊपर की तरफ डिलीट completely का ऑप्शन है, आपको डिलीट completely के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। और जैसे ही आप डिलीट completely के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपकी जो इमेज है जो फाइल मैनेजर में पहले रिस्टोर थी डिलीट करने के बाद भी अब वो इमेज completely delete हो चुकी है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। मैं Ajit Rai अब आपसे अलविदा चाहता हूँ। जय हिंद, जय भारत। Please keep smiling.